जैसे जैसे समण लोगों का संग अपना आकार लेता जा रहा है लाखों हजारों साल पुराना वैसे वैसे संग्ठन अपनी मिर्तियों के करीब जाते जा रहे है ये एक नैचुरल प्रोसेस नैचुरल फिनोमिना एक प्राकरतिक रूप से होने वाला कार्य पक्ती रूप से होने वाला काम होता है कि जब कोई संग तोड़ा जाता है या संग तूटता है तो वो छोटे-छोटे इकाईयों में चोटे-छोटे टुकड़ों में पट जाता है या बांट दिया जाता है भारत में सबसे प्राचीन संग क्योंकि संग की भूमिका और संग की फाउंडेशन जो परकरती से सीखी समण लोगों ने और वही समण लोगों ने जब सिद्धत गौतम को संग के तहत में एक देश निकाले का आदेश दिया और फिर वही समण परंपरा वही समण संखती वही समण संग बुद्ध ने भिक्कों के लिए और भिक्क्वनी के लिए बनाया और उसके नियम बनाया तो पुराने पक्ति नियम यानि प्राकरतिक नियमों से नेच्रल नियमों से सब कुछ लिया और जैसे जैसे वेवार में, यानि प्रक्रिस में अभ्यास में कठना ही आती गई, वैसे वैसे उसके नियम डबलप होते गई और बनते गई जब वो बुद्ध के साहीत तक उठा के देखते हैं और जानकारी पाते हैं तो यह पता चलता है कि जो नियम बने हैं, वो नियम जब आवशक्ता हुई, जैसी आवशक्ता हुई, वैसी समस्या के बाद बुद्ध ने बनाए जो विन्य पीटक में है, सुत्थ पीटक में है, अभी धम पीटक में है, सारे नियम वहाँ पर वैसे के वैसे है एवंग मिंग सुत्त यानि जो कहा जाता है ऐसा मैंने सुना यानि बुद्ध ने उस समय उस समस्या के वारे में ऐसा कहा ऐसा मैंने सुना यहीं से सारे सुत्त आरम हुए है वही सारा जो संग का नियम है वही जो संग है दुवारा से उनका आधुनी करण होकर दुवारा से आजके परिवेस में उनको निकाल कर ढाल कर बना कर बावा साव अमबेट करने संविधान में डाले और समविधान से और पुराने नियमों से मिलाकर समण संग के सारे नियम दवारा से बन रहे हैं नियम वही हैं, पर मौडिफाइड हैं, भासा बद्ली हुई है, जरूत के हिसाब से सब्द दाइबाय हैं सार वही है मतलब वही है समस्या वही है समाधान भी वही है तो जैसे जैसे संग इस बात को प्रचाइद कर रहा है कि केवल संग वाद चलेगा संग वाद के अलावा कोई व्यक्ति वाद, कोई भिकु वाद, कोई भिकुनी वाद, कोई मठ वाद, कोई नेता वाद, कोई परिसंग वाद, कोई अध्धक्ष वाद, कोई संग वाद, कोई महासंग वाद, कोई पार्टी वाद, कोई संस्था वाद, या कोई दलबल वाद, या कोई सक्ति आर्मी सैनावाद, ये सारे वाद नहीं चलेंगे, ये सारे वाद खतम हो चुके हैं, अब इनको किसी भी हालत में भारत के समन लोग अपनाने को त्यार नहीं है, ऐसा नहीं है कि इन सारे वादों को जितने तरगी वाद हैं, इनको भारत के समनल लोगों ने हवा पानी या पैसा या जो सहोग है वो ना दिया हो खूब तन मन धन से इनको सहोग किया पर परिणाम आने की बजाए उल्टे बापिस चले गए और जो बावा साथ संग वाद के तहट में परिणाम लेके आये थे वो सारे परिणाम भी चले गए आप ध्यान दोगे तो बावा साथ ने कोई जाती वाद का कोई संठन नहीं बनाया बावा साब ने कोई ऐसा कोई महारवाद का या कोई महराष्टवाद का या कोई महुवाद का जहां वो पैदा हुए या कोई मुंबई वाद का जहां उन्होंने अपना काम सुरू किया या कोई ऐसा सम्हुनी बनाया उन्होंने संग वाद पे आधारित सम्विधान बनाया और संग वाद पे आधारिती सारा काम किया इसलिए परिणाम आए तो संग यानि जो समणों का संग है यह बहुत तेई से काम कर रहा है इसके तरफ बहुत तेई से लोग चले आ रहे हैं क्योंकि इसमें कोई चंदे का धंदा नहीं होता, इसमें चंदे की आवश्क्ता कभी पढ़ती रही और इसमें संगवाद है, इसमें कभी व्यक्तिवाद, नेतावाद, भिकुवाद, भिकुणीवाद या कोई संस्थावाद या कोई कैसा भी बात नहीं आने वाला या हमेसा संगवाद रहेगा ये इसकी खास बात है और इसमें कोई मंच, माला, पद, प्रतिष्ठा नहीं होती है उन रोगों से ये मुक्त हो चुका है और अब इसमें भाशन भी नहीं होते एक जुलाई 2022 से जो सबसमती से हाउस के अंदर ये निया पास हुआ कि अब यहाँ भाशनों की आवशक्ता नहीं है भाशन भाशन भाजी बंद अब सिर्फ एडलोजी यानि संगवाद पर ही बात होगी जो संगवाद पर बोल सकते हैं बोलें अदरवाइज यहाँ अपने मन की बात या अपने वैसे आगे बढ़ते जा रहे और बहुत तेशे आगे बढ़ते जा रहे तो दब से ये बात आई है कि संग्ठन हमारे किसी काम के अब नहीं रहे ऐसा नहीं कहते हम कि संग्ठनोंने पहले काम नहीं किया क्योंकि संगधनों का जो आधार है वो मनुस्मर्ती आदार है जिसके अंदर वियक्तिवाद, पृधानबाद, अधिर्षवाद और जिसके अंदर राष्टर अधिर्षवाद, ये सब जो वाद जिसके अंदर होते हैं समर्टी में होते हैं, जो सम्विधान की समर्टी है, या जो बुद्ध की समर्टी है, या बुद्ध से पहले की जो समन लोगों की समर्टी है, या समन सती है, समन सती के हैं तो बहतर होगा, उस समन सती के अंदर, या सम्विधान सती के अंदर, या बुद्ध सती के अंदर, वह सिर्फ संगवाद है इसलिए क्या हो रहा है संग जैसे जैसे प्रचायत कर रहा है और संग के हज्जारों लोग इस काम में लगे पड़े हैं वैसे वैसे संग्ठनों के चंदे बंद होते जा रहे हैं तो संग्ठनों के अंदर चट पटा हट होती जा रही है वो यह समझने को त्यार नहीं है कि उनकी मौत होना अच्छा है कि उनकी मौत होगी तो संग एक होगा साई लोग एक होगे और वही लोग तो काम करेंगे जो संग्ठन में करते हैं पर उनको लगता है कि अगर वो मर गे तो खतम हो जाएंगे इसलिए वो अपने संग्ठनों को बचाने की जीतो करेंगे, तो मिलके वो इखटे हो जाते हैं, हर एक संठन के ददस, बीस, पिस, पाँच पाच आदमी होते हैं, सारे भी मिल जाते हैं तो डेर सो, दो सो, तीन सो लोगों की भिड़ इखटी कर पाते हैं, इस सजादा की हो नहीं पाती, क्योंकि है यह कहोगे संग में आ जाओ, संगबाद में आ जाओ, संग्ठन खतम करो, इखटे हो जाओ, तो वो कहेंगे हम इखटे हो रहे ना, हमारा पर्चा देखो, हमारे पर्ची पे 27 संग्ठन इखटे हैं, 40 संग्ठन इखटे हैं, 20 संग्ठन इखटे हैं, 10 संग्ठन इखटे हैं, त इस बात को ध्यान देना, पर ये पहला step है, वो अपनी जान बचाने के लिए ऐसा बोलेंगे, कि हम इखटे हो रहे हैं, तो ये पहला step है, इसको ध्यान रखें, वो इखटे होंगे, पर मन से इखटे नहीं आएंगे, उनमें हर आदमी, हर नेता ये कहेगा, मेरे 200 आदमी आए हरनों की लोग हैं, और हर एक संग्ठन के अगर सौ सो आदमी भी आते तो दो हजार आदमी आते हैं, और दो हजार आदमी तो दिली में, किसी हौल में आसता के खटे नहीं हुए, पर पता चला, वहां कुल जमा 140 आदमी है, और उसमें आदे से ज़्यादा जो आयो जाके उस की बात है, इस चकर में सब लोग हां कर देते हैं, यह प्रेक्टिस हम अपसे नहीं देख रहे हैं, यह 20 साल से प्रेक्टिस देख रहे हैं, जब मैं परिशंग के अंदर था, सरकारी करमचारियों के संख्टन के सारे नेता बैठते थे, बस नेता यह बैठते थे, और जब वैली होती थी तो कुल जमाद 2000 आदमी पूरे रामलाय मिदान में नहीं मिलते थे क्योंकि जो मैन लीडर में होता था नेता उसको सारे कहते थे यह आगे बढ़ जाएगा तो कहता कोई नहीं था पर काम नहीं करते थे पैसा भी नहीं देते थे थोड़ा बहुत बार-बार मागने पर देते थे और लोग भी नहीं लेके आते थे पर मना नहीं करते थे कहते हमारे एक लाख आएंगे लिख लो जब लिखे जाते थे तो कोई एक लाख लिखवाता था कोई 20 या लिखवाता था जैसे जैसे संग का समर संग का दबार बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे संग्ठनों को इखटे होने की मजबूरी होती आ रही है तो काग जी इखटा हो रहे हैं अभी काग जो में इखटा हो रहे हैं चलो मान लेते हैं कि वो काघ्जों में इखटा होने से actual बी इखटा होते हैं तो साब्धानी रखनी है इखटा होना अच्छी बात है अगर पड़्चे पर नाम लिखे है तो भी अच्छी बात है नाम लिखना तो सुरू हुआ तो मंच पे वो आपको सारे नेता मिलेंगे जिनके नाम होंगे क्योंकि लोग उनके आई या ना है पर मंच पे सारे ही बड़िया कलफदार कपड़े पैनके सफिद कपड़े पैनके नहाके दोके मूश डाड़ी बनाके बड़िया बड़िया सारी वाड़ी पैनपान के सब लोग वहाँ पहुंच जाते हैं टाइम से पहले क्योंकि कोई भी अपना भाषन नहीं छोड़ना चाहता जाता ज्यादा भाषन करना चाहता है यही तो किया है आस तक सतर सालों में और तो कुछ है नहीं बाषन के लावा कुछ नहीं हमारे पास तो वो लोग वहाँ आएंगे तो आप जैसे और मेरे जैसे साधान लोगों को उनसे क्या पूछना चाहिए उनसे यह पूछना चाहिए कि भई आपको भूके लोगों के लिए खिर बनानी है और आप यह कहते हैं कि हम दूद लेके आएं है सारे खटे होके लेके आएं है बड़ी खिर बनेगी दूद ज़्यादा है तो आप अपने दूद की जो थैली है उसको खोलो तो सही अगर आप अपने दूद की थैली को नहीं खोलते हो और आप एक ड्रम में सारे अपने दूद की थैली वैसी डाल देते हो जो पैक है और फिर कहते हो खीर बनानी है oraz सर्थ लगा दिए हमारी थैली मत खोलना तो खीर कैसे बनेगी बंद थैली से दूद बाहर निकलेगा नहीं तो खीर कैसे बनेगी ये ठीक ऐसे बात है कि कि जैसे संग्ठन तो वहाँ आए, पर अलग अलग रहे, अलग अलग बिचार दिये, अलग अलग मत दिया, अलग अलग भाशन दिया, और अलग अलग एक दूसरे को देखके चलेगे, और एक दूसरे के आदमियों को तोड़के चलेगे, उससे फायदे की जगे नुक्सान हो खीर कब बनेगी उस ड्रम में सारे अपनी थैली फाड़ो दूद की और दूद को ड्रम में डालो और फिर उसको कड़ाई में डालो और फिर खीर बनाओ फिर खाय जाएगी कहने का मतलब यह है कि संग्ठनों का विले करिए संग्ठनों को खतम कीजिए और इकटे होके एक है साइड लोग हमें क्या लेट देना कौन लेता है कौन देंदे हो नहीं पर इखटे होके आओ फाइदा ह Simmons में है पर और वो इकटे होके नहीं आते तो वह आपको बर्ग लाएंगे हो आपको दौस किये आप से मांगेंगे आपको से कहांगे देखो आप इखटे हैं पर च बुद्ध की थेलियों को खोलो, इसको सब एक साथ मिलाओ, और खीर बनाओ, अगर धम के संग्ठन है 20, तो धम के 200 संग्ठन एक होने चाहिए, ये क्या बात हुई, जब बुद्ध एक है, जब त्रिपिटक एक है, जब धंपद एक है, जब बुद्ध की वानी एक है, जब हो, तुम कौन से संग के हो, जब बुद्ध ने जीते जी अपने संग को नहीं तोड़ा, और देवदत जो उनके, उनका चचरा भाईता, उस तक को निकाल के खतम कर दिया, तो जब बुद्ध ने साफ साफ कह दिया, संग नहीं तूटेगा, तो भई, आप कौन हो, बुद् सादू संगत करना, तो आप कौन हो, अलगलग काम करने वाले, जब हमारे महापूर्सों ने जातिया बनाई नहीं, तो आप कौन हो जातिया मनने वाले, इसलिए आप ही को कहنا पड़ेगा, आपको बार ऍबार कहना पड़ेगा, अरे भर ये नाटक बंद करो, ये जो आपने संग्ठन देखो, 30 संग्ठन देखो, 37 संग्ठन देखो, 28 संग्ठन साथ साथ हैं, अब पैसा दो, नहीं देना, पैसा देंगे जब घुलय करन होगा, तब आपको सारे संग्ठनों का घुलय करकर एक बनाना होगा, एक बनाओगे तो जीत पाओगे, नाटक करोगे तो और हार जाओगे, सम्मेलन करना या कोई बड़ा कायक्रम करना या कोई फंक्षन करना जरूरी नहीं है जरूरी है सब लोगों का एक साथ आके डिकलेशन करना कि अब हमने अपने इतने संक्ठन विले करती हैं अब हम सब एक हैं और अब हम उद्धार करेंगे सब का आप ना भी उद्धार करोगे एक हो जाओगे तो अपने आप सब का उद्धार हो जाएगा यही प्रकरती है यही प्रकरती का नियम है यही संग है और यही संगत है और यही साधू संगत करने के लिए सारे महापोर्सों ने कहा है इसलिए जितने भी समर्संगी हैं वो इस बात को समझें कि अब हमें लोगों से कहना है कि इन संग्ठनों का विलेकरण करो और तब हमारे पास आओ तब हमें तुम्हें पैसा देंगे तब हम सपूर्ट करेंगे अन्यता हम तुम्हें कुछ नहीं दे पाएंगे क्योंकि जब मरना ही है हमें और सतर साल से हम मरी रहे हैं तो बहतर है कि कम से कम अपना पैसा तो बचा लें संगंग नमामी धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं, अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद चंगं सरनं गचाम दूतियंपी बुद्धण सिरनं गचाम दूतियं पी धम्मंग सर्मंगच्छामी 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 दूतियं पी धम्मंग झाल झाल